आप सोच रहे होंगे यार ये तो सिंपल सिंपल सी इक्वेशन है, तो system of equations क्या हुआ? वही हम अब पढ़ने जा रहे हैं कि system of equations क्या होते हैं और इनको किस तरीके से डील किया जाता है। बहुत आसान है, पहले हम इक्वेशन को मैथमेटिकली समझेंगे, फिर उसकी रियल लाइफ एग्जांपल्स हम देखते हैं। ये स्क्रीन आपके सामने आ गई है, अब इस पे देखते हैं कि हम system of equation को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, यानी कि रिप्रेजेंटिंग, रिप्रेजेंटिंग system of equations, किस तरीके से हम रिप्रेजेंट करते हैं एक system of equations को। ठीक है, सबसे पहले जो स्टैंडर्ड अलजेब्रिक नोटेशंस हैं उनको यूज करते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे, अ, अलजेब्रिक जो नोटेशंस हैं उन्हें यूज करके हम इसको लिखते हैं। मैं इक्वेशन यहाँ पे लिखता हूँ two x plus three y is equal to six, और एक और मैं इक्वेशन लिखता हूँ x minus y is equal to four. ठीक है, एक तो तरीकाकार होता है ये स्टैंडर्ड अलजेब्रिक नोटेशन के साथ system of equations को लिखने का। ठीक है, अब ये जो दो equations मैंने लिखी हैं, आप गौर कर रहे होंगे मेरे पास यहाँ पे x भी हमारे पास दो हैं और y भी दो हैं, कांस्टेंट भी दो हैं, कोफिशिएंट्स अगर नहीं होता कोई तो वहाँ पे एक होता है, ये तो आपको पता है ना, अगर नहीं कोई होता तो वहाँ पे एक होता है, तो कोफिशिएंट्स भी हमारे पास दो दो हैं। अब इसी चीज़ को हम सेकंड फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, that is called matrix representation. इसी इक्वेशन को अगर मैं मैट्रिक्स में लिखूं आपको और समझ आ जाएगी। से फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से लिखूं कि यहाँ पे आए टू और यहाँ पे आए वन, ठीक है, यहाँ पे आए थ्री और यहाँ पे आए माइनस वन, क्योंकि ये माइनस आएगा साथ, अगर प्लस है तो प्लस नहीं लिखते, अदरवाइज यहाँ पे प्लस ऑलरेडी है, ठीक है, माइनस वन आ गया। और फिर बाद में हम यहाँ पे लिखते हैं multiplied by x and y. अब आपको भी पता है, अगर आप गौर करें तो हमारे पास यहाँ पे x common ले लिया हमने, y common ले लिया नीचे, ठीक है, x को ऊपर से कॉमन ले लिया, y को नीचे से ले लिया, and then we have this kind of thing. अब ये बेसिकली हम मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन को दोबारा से लिख रहे हैं। अगर आप इन दोनों को वेक्टर मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर यही आएगा, करके देख लें आप, ठीक है। अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि x पहले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, y दूसरे के साथ होगा, ठीक है। सो अगर आप इनको मल्टीप्लाई करें समथिंग लाइक this, x जो ग्रीन वाला है ग्रीन के साथ और जो येलो वाला है वो येलो के साथ अगर मल्टीप्लाई करके आप देखें तो आपको वही आंसर मिलेगा। और एट the end क्योंकि is equal to का निशान है तो इसको हम सिक्स और फोर को इस तरीके से लिख लेंगे। तो ये इसको बोलते हैं matrix representation of system of equations, ठीक है। ये दो तरीके हैं इसको लिखने के, और इस इन चीज़ों को हम लिख के फिर आगे रिजॉल्व करने की तरफ जाते हैं। लेकिन उससे भी पहले आपके पास अलजेब्रिक फॉर्म जो है, अगर हम उसको, अ, अगर हम उसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते हैं तो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ आ जाती हैं, और अक्सर औकात लोगों को इस फॉर्म में system of equations जो हैं वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। लेकिन अगर हम डिटेल में देखें अब कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन हमारे पास क्या होती हैं और linear algebra के अंदर हम किस तरीके से इनको लिखते हैं, मैं बाकायदा इसकी डेफिनेशन जो है system of equations की वो आपके सामने लेके आता हूँ और फिर हम उसको स्टडी करते हैं। सॉरी, मैं जूम का बटन दबा बैठा हूँ एंड टाइप ऑफ equations आ गई ये मेरे पास। ओके, ज़्यादा ही जूम हो गया। And now we will see कि system of equations को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है और बेसिकली क्या है हमारे पास। ओके ओके जी, ये मेरे पास डेफिनेशन आ गई है। Linear algebra के अंदर हम किस तरीके से सिस्टम ऑफ इक्वेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। Linear algebra के अंदर the way we represent system of equations is crucial for understanding and solving them efficiently. क्योंकि हमारे पास जब एक, दो या तीन या चार equations आ जाती हैं और उनको जब हम स्टैक करते हैं, कुछ इस तरीके से स्टैक करें कि वेरिएबल्स एक साइड पे हो जाएं, वेरिएबल्स लेफ्ट साइड पे हैं, तो हमारे पास जो कांस्टेंट है वो राइट साइड पे हो जाएं, ठीक है। तो जितने भी वेरिएबल्स हैं, एक्स हो, वाई हो, जी हो, इसमें प्लस आ रहा है, माइनस आ रहा है, what ever is coming, अगर उसको लेफ्ट साइड पे रखें, रखें और इसको वाई साइड पे रखें, तो ये एक तरीका होता है system of equations को रिप्रेजेंट करने का। सेकंड क्या होता है, हमारे पास दो किस्म की फॉर्म होती है, एक अल्जेब्रिकली लिखने का, दूसरा मैट्रिक्स फॉर्म में। तो ये दोनों फॉर्म्स मैंने आपको जो यहाँ पे दिखाई हैं, ये दो बेसिक फॉर्म है किसी भी system of equation को लिखने का। अगर आप गौर करें, वेरिएबल्स लेफ्ट साइड पे, कांस्टेंट राइट साइड पे, हमारे पास कोएफिशिएंट भी लेफ्ट साइड पे, तो अगर इनको हम तोड़ेंगे तो हमारे पास कुछ मैट्रिक्स इस तरीके से बन जाएंगे। इसलिए जब हम मैट्रिक्स की फॉर्म में, अ, हमारे पास डिफरेंट किस्म के system of equations जो हैं वो, अ, equations लिखी जाती हैं, तो उनको हम obviously matrix multiplication, matrix vectorization या मैट्रिक्स के थ्रू रिजॉल्व कर सकते हैं और एट द एंड हम अननोन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारा मकसद क्या होता है, एक्स और वाई को फाइंड आउट करना या वेरिएबल्स को फाइंड आउट करना, और उसको कई तरीकों से हम फाइंड आउट करते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास system of equation आ जाती है। अगर आप यहाँ पे देखें तो अल्जेब्रिकली आप मैथमेटिकली भी इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आप मैट्रिक्स की फॉर्म में इन्हें रिजॉल्व करके अपने पास ज्योमेट्रिकल इंफॉर्मेशन स्टोर करके उससे आप इसका रिजल्ट जो है वो ले सकते हैं। हमारे पास रियल लाइफ के अंदर इसका फ़ायदा क्या है system of equations का, फिर हम इसको रिजॉल्व करने के तरीके भी देखते हैं और बाकी चीज़ें भी हम देखते हैं और हम इसे सॉल्व क्यों करते हैं। ठीक है, सॉल्विंग system of equations क्यों ज़रूरी है और ये हमारी रियल लाइफ में कैसे काम करता है। Let me just put it here like this.
System of equation को सॉल्व करने का मेन गोल हमारे पास क्या होता है? The main goal when dealing with system of equations, हमारा जो मेन गोल होता है इज क्या होता है? To find the value of unknown. वही सारी जिंदगी का रोना, एक्स की वैल्यू फाइंड करो, वाई फाइंड करो, ठीक है। हमारे पास इनको फाइंड आउट करना होता है, हमने सिस्टम ऑफ इक्वेशन इस वजह से बनाई। अदरवाइज अगर हमारे पास दो इक्वेशन है और two x plus y is equal to six है और दूसरी हमारे पास है three x plus six is equal to four y, इनको रिजॉल्व करना हमारे पास मुश्किल हो जाता है, ठीक है। सेपरेटली हम सिस्टम ऑफ इक्वेशन इस वजह से बनाते हैं कि उनको लिखा इस, इस तरीके से जाए कि हमारे पास वो चीज़ें जो हैं फाइनली रिजॉल्व होके आ जाएं। अब अगर इसको और भी गौर से देखें तो हम कहते हैं अननोन वेरिएबल्स को फाइंड आउट करना that satisfies all the equations simultaneously. मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक इक्वेशन लिखता हूँ two x plus three is equal to four, ठीक है। अब आपको भी पता है कि x की वैल्यू ऐसी हो कि जो फाइंड आउट करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन रिजॉल्व हो जाए, यानी कि left hand side must be equal to right hand side. चलें हम x फाइंड आउट करते हैं, हमारे पास two x is equal to four minus three, क्योंकि थ्री इधर वाली साइड पे आ गया, सो ये हमारे पास हो गया two x is equal to one over two, तो x इज इक्वल टू हमारे पास क्या है वन ओवर टू, ठीक हो गया। अगर आप गौर करें x की अगर मैं वैल्यू यहाँ पे इक्वेशन के अंदर पुट करता हूं तो ये मेरे पास है वन ओवर टू, यानी कि two one over two plus three is equal to four, ये टू टू से क्रॉस कर गया, one plus three is equal to four, four is equal to four. Hence we proved that right hand side is equal to left hand side. इसका मतलब है ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन में x जो है वन ओवर टू या इसको पॉइंट फाइव फ्रैक्शन के अंदर बोला जा सकता है, ठीक है। अब ये वाला जो x की वैल्यू है हम किसी और इक्वेशन के अंदर पुट करें ना, तब भी वो हमें सेम इक्वेशन रिजॉल्व करके दे। से for example we have another equation जिसको अगर हम टू, अ, और यहाँ पे हम कहते हैं x प्लस, अब यहाँ पे गौर कीजिएगा, यहाँ पे अगर हम गौर करें तो हमारे पास यहाँ पे लिखा आता था थ्री, हम लिखते हैं यहाँ पे five, two x plus five is equal to six. तो क्या सेम x की वैल्यू इसके पास रिजॉल्व हो रही है कि नहीं हो रही? यानी कि अगर मैं x की वैल्यू यहां पे लिखता हूं one over two plus five is equal to six, क्या ये ट्रू है? बिल्कुल ट्रू है। अगर आप गौर करें तो one plus five is equal to six, six is equal to six, तो ये हमारे पास ये भी इक्वेशन रिजॉल्व हो रही है x की वैल्यू से, ये भी। ये तो मैंने एक वेरिएबल वाली बात आपको बताई। अगर आप दो वेरिएबल्स के ऊपर बात कर रहे हैं and then you resolve system of equation, then आपके पास x और y दोनों की वैल्यूज आएंगी and then you can see कि आपकी दोनों इक्वेशंस अननोन को फाइंड आउट करने के बाद साबित हो रही हैं। इसका मतलब जो अननोन है वो हम फाइंड कर सकते हैं। और अननोन होता क्या है? अननोन होता है future in other words, या अनसीन जो हमें नहीं पता, या अननोन ऑब्वियसली जो हम नहीं जानते, और जो इसको प्रेडिक्ट कर दे, फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर दे बेस्ड ऑन प्रीवियस डेटा, या अनसीन को प्रेडिक्ट कर दे, या अननोन को बता दे, हमें प्रेडिक्ट कर दे, और बेसिकली वो यूज़ करे मशीन्स को। अब मशीन की डेफिनेशन आपको नहीं मैं बताऊंगा, आप थ्री इडियट का वो क्लिप देख लीजिएगा जिसमें आमिर खान क्या करता है, वो जीन्स की जिप को ऊपर नीचे करके बोलता है कि ये भी मशीन है जो हमारी हर एक काम को तेज़ कर रही है, आसान बना रही है, ठीक है। सो वो, वो एक क्लिप आप देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको थ्री इडियट की समझ आ जाएगी मशीन्स क्या होती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर मेरे पास कोई पाँच सात साल का डेटा है किसी भी चीज़ का, अगर मैं उससे कोई एक इक्वेशन बिल्ड करूं, which could be anything, two equations हो सकती हैं, थ्री हो सकती हैं, फोर हो सकती हैं, व्हाटएवर, यानी कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन अगर मैं बना लूं, सिस्टम ऑफ इक्वेशंस अगर मैं उससे बना लूं, then I can predict the future. और अगर मैं सिस्टम ऑफ इक्वेशन में अननोन को फाइंड आउट कर लूं, यानी कि अननोन को डाल के कोई चीज़ फाइंड आउट कर लूं, तो मेरे पास सारे के सारा बैलेंस जो है बरकरार रहेगा। और इसी वे में हम जो काम करते हैं उसको हम मशीन लर्निंग बोलते हैं, ठीक है, जो हम आने वाले दिनों के अंदर करने वाले हैं। और अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास डेटा पड़ा हुआ है, आज तक मैंने जितनी दवाइयाँ बनाई हैं, से फॉर एग्जांपल फार्मेसी का अगर मैं बंदा हूँ, जितनी दवाइयाँ बनाई हैं उनके फार्मूले, उनके केमिकल अगर मेरे पास सारे पड़े हुए हैं, और मेरे पास जेनेटिक डीएनए भी पड़ा है, रिजल्ट्स भी पड़े हैं ह्यूमन बींग्स के, से फॉर एग्जांपल कोविड की वैक्सीन के, तो उसकी बेस पे मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ, क्योंकि मशीन लर्निंग हमेशा आपको एक एस्टिमेट देती है, ये कभी भी ट्रू नहीं होती। ये बताती है कि सौ में से सत्तर फीसद मैं ट्रू बता रही हूँ, ट्वेंटी परसेंट मैं गलत भी हो सकती हूँ। सो मशीन लर्निंग की बात कर रहा हूँ। सो अगर मैं उस पैटर्न को देखते हुए मैं कोई चीज़ प्रेडिक्ट करना चाहूँ, I can literally do that, ठीक है। और इसी तरीके से आपकी सारी machine learning, deep learning, even के जनरेटिव एआई भी इक्वेशंस की बेस पे चल रही है। और ये इक्वेशन में अगर आपके पास एक्स वाई है, से फॉर एग्जांपल आपके पास एक्स है, ये एक्स हो सकता है कि आपने खाना कितना खाया, रोजाना की बेस पे अपना खाना नोट करते जाएं। वाई हो सकता है कि आपका वेट कितना है, ठीक है। So you can actually predict something based on one to another one, क्योंकि यहाँ पे आपके पास जब आप दो चीजें लिखेंगे ना, two x plus three y is equal to four, तो बेसिकली आप बता रहे हैं कि जितना मैं खाना खा रहा हूँ, अगर मैं दो हिस्से खाना खा रहा हूँ तो मेरा तीन गुना वेट बढ़ रहा है। सो समथिंग लाइक दैट। तो हम एक रिलेशनशिप भी बनाते हैं तो हमारे पास फाइनल चीज़ें जो हैं वो क्लियर होकर सामने आने लग जाती हैं। On the other side system of equations को समझना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि आप कुछ भी कर सकते हैं system of equations को समझ के। पहली चीज़, ये system of equations बनता कैसे है? ये जो मेरे पास equations लिखी आ रही हैं three y is equal to six, these equations are actually representing a trend. वो ट्रेंड क्या है? ये ट्रेंड है वही लाइन जो मैंने आपको उस दिन भी बताई थी, ठीक है, एक्स इंटरसेप्ट, वाई इंटरसेप्ट। और अगर आपको किसी एक चीज़ की एक्स की वैल्यू फोर है, वाई फाइंड आउट करना है, you just go like this और लाइन को इस तरीके से देख के आप वाई बता सकते हैं। तो ये जो लाइन हमारे पास आ जाती है एक इक्वेशन से, जिसको हम लीनियर इक्वेशन बोलते हैं, उसकी बेस पे हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। और ये मैं बात कर रहा हूँ एक्स और वाई की टू डी प्लेन के अंदर। And if we go into three D plane तो थ्री डायमेंशन हो जाएंगी। And when we have higher dimension, इसका मतलब ये है, हायर डायमेंशन का मतलब ये है कि आपके पास सिर्फ फूड एंड वेट नहीं बचा। ये जो मैंने चीज़ आपको बताई थी, इसका मतलब ये है कि you don't only, you don't only have this X and Y, आपके पास जी भी हो सकता है, कोई और कॉलम भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप रोज़ाना वर्जिश भी काउंट कर रहे हैं, आप अपने खाने को भी देख रहे हैं, आप जितनी हवा कंज्यूम कर रहे हैं वो भी देख रहे हैं, आप ये भी देख रहे हैं कि टैबलेट आपने कितनी दफ़ा यूज़ की, दिन का आपका स्क्रीन टाइम क्या है, और आपके फ्यूचर के अंदर आप क्या प्लान करना चाह रहे हैं। सो यूजुअली ये सारा कुछ इस पर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे एक मैं मिसाल आपको देता हूँ, अ, आज का मैच आपने देखा होगा, ग्लेन मैक्सवेल को, अ, बहुत अच्छे तरीके से शमसी ने आउट कर दिया, ठीक है, जो साउथ अफ्रीकन प्लेयर है। आप गौर करें तो उस मैच के दौरान वो एक एनालिसिस दिखा रहे थे कि जडेजा ने, जो इंडियन टीम का प्लेयर है, उसने भी ग्लेन मैक्सवेल को उसी तरीके से आउट किया जो ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी है, जिस तरीके से आज, अ, शमसी ने आउट किया। And they were actually repeatedly saying कि ये एनालिसिस हमें ये बताता है कि ग्लेन मैक्सवेल ये वाली बॉल को अच्छे से नहीं खेल पाएगा and he will be out, और एग्जैक्टली एक स्कोर बनाने के बाद वो आउट हो गया। So this is how you can use the power of prediction and do something with the analysis. जो अल्लाह खैर करे पाकिस्तानी टीम में एनालिसिस के पीछे तो चलते ही नहीं है, but I am just saying, I am not, uh, really um, delving deep into, uh, cricket analysis, but just giving you a, a short definition कि हम कहाँ पे इसे यूज़ कर सकते हैं, ख़ास तौर पे system of equation को। अब एक और चीज़ मैं यहीं पे आपको क्लियर कर देता हूँ कि system of equation किन किन फील्ड में चल सकता है। इंजीनियरिंग के फील्ड के अंदर अगर आप एक इंजीनियर हैं तो आपको पता है कि आपका सारा काम system of equations पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल फोर्सेज आपने कैलकुलेट करनी है कि यहाँ से वहाँ पे मशीन को जाने के लिए एनर्जी कितने लगेगी, and then you can also check the resistance. आप ये भी चेक कर सकते हैं कि फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं डिफरेंट चीज़ों की based on linear equations. से फॉर एग्जांपल एक, एक इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, एक छोटा सा बिजनेस है इकोनॉमिक्स, ठीक है।
इकोनॉमिक्स की बात करते हैं। इकोनॉमिक्स क्या है, आप अगर किसी भी चीज़ की डिमांड और सप्लाई का लिंक बनाना चाहते हैं तो वो लीनियर लिंक ही होते हैं ज़्यादातर, अगर आप गौर करें, पॉजिटिव, नेगेटिव, न्यूट्रल, और इसी तरीके से आप इस तरीके से अगर नॉन लीनियर होगा तो वो भी बनेगा, but we are talking about linear. तो इस तरीके से डिमांड और सप्लाई का आप लिंक बना सकते हैं कि डिमांड ज़्यादा हो तो सप्लाई कितनी होनी चाहिए, सप्लाई ज़्यादा होगी तो डिमांड कितनी होगी, सो एंड सो फोर्थ, ठीक है। सो हमारे पास मार्केट का एनालिसिस आ जाएगा। इसी तरीके से जब भी आप साइंस का कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, वो साइंस का एग्रीकल्चर साइंसेज हो, एनवायरमेंटल साइंसेज हो, आपकी केमिकल इंडस्ट्री के अंदर कोई बड़े से बड़ा एनालिसिस हो रहा हो, सारा का सारा काम आपका साइंस का सिस्टम ऑफ लीनियर equations की बेस पे चल रहा होता है। लेकिन अनइंटेंशनली अब हमारे पास सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं तो इस वजह से हम ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, सॉफ्टवेयर जो है हमारा सारा काम कर रहे हैं। लेकिन जो कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, सी एस वाले लोग, I T वाले लोग, डेटा साइंटिस्ट, ये क्या करते हैं, ये इन्हीं system of equations को यूज़ करके आपको सॉफ्टवेयर्स बना के दे रहे हैं, आपको ए पी आईज बना के दे रहे हैं, आपको इन्हीं system of equations को यूज़ करके आपको डिफरेंट किस्म की टूल्स दे रहे हैं, वेब ऐप्स दे रहे हैं और डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड्स दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई समझे या ना समझे, डेटा साइंटिस्ट को system of equations आनी चाहिए, ठीक है, to predict the trend. Done हो गया। एक last but not the least example यहाँ पे मैं आपको दे दूं, आलू की प्राइस, आलू की प्राइस, मिसालों की प्राइस, मिसालों की प्राइस प्लस आपका जो प्याज है उसकी प्राइस, इसके बाद आपकी, अ, जो नाइफ वगैरह इधर उधर के लवाजमात हैं वो, ऑयल की प्राइस जो तलने के लिए यूज़ होता है। अगर आपको इन प्राइसेस का पता होगा तभी आप एट दी एंड समोसों की प्राइस लगा सकते हैं ना, समोसे जो आपने बेचने हैं। अब ये तो नहीं है कि आप कहें कि जी बाकी दस का समोसा बेचना है, मैंने आठ का बेचना है या पाँच रुपये का एक समोसा बेचना है, I am just giving an example, ठीक है। तो क्या होगा, आप बेच तो सकते हैं लेकिन अगर आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा फिर या तो तुसी पागल हो या फिर ਤੁਹਾਨੂੰ अंदाज़ा नहीं है या आपका एम कोई और है। सो यूजुअली सिंपल चीज़ों के अंदर भी equations आ रही हैं, ठीक है। वो अलग बात है कि हमारे दिमाग के अंदर कैलकुलेट जो हो रही होती हैं चीज़ें वो एज it is चल रही होती हैं। ओके, ठीक हो गया जी, यहाँ तक आपको समझ आ गई। अभी भी अगर आपको system of equations की रूल्स और रेगुलेशंस और, अ, ख़ास तौर पे बाकी चीज़ें और सीखनी है तो अगली लेक्चर्स को ज़रूर सुनिएगा। लेकिन अगर आपको system of equations की कोई एप्लीकेशन के बारे में पता है और आप नेट से सर्च कर सकते हैं, प्लीज़ गो अहेड, दो मिनट लें और नेट से देखें कि system of equations कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं, ख़ास तौर पे linear algebra वाले, ठीक है जी। और उनको पेस्ट कीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। प्लीज़ चैट जीपीटी यूज़ ना कीजिएगा, अपने माइंड से सर्च करें और उसको लिस्ट डाउन करें कि यहाँ पे भी system of equations यूज़ होता है, फलां जगह पे भी, फलां जगह पे भी। समझ आ गई? बाकी आपको पता तो है, लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें।